हेलो बच्चों, हमने जो आपके ऑयल यील्डिंग प्लांट थे, कोकोनट था, सरसों था, ठीक है, इनके बारे में देख लिया था, ठीक है। आपकी जो तीन थे, ground nut, coconut and mustard, तीन जो ऑयल यील्डिंग प्लांट थे उनके बारे में देख लिया। अब हम शुरू करते हैं आपके जो मेडिसिनल प्लांट है उनके बारे में। ओके, तो पहला जो मेडिसिनल प्लांट है वो है आपका Ashwagandha के बारे में, ठीक है। तो Ashwagandha में हम पढ़ने वाले हैं, पहले वही आपको जो लाइन द्वारा पेज है उसमें आपको कॉमन नेम लिखना है, बोटेनिकल नेम, फैमिली एंड इसका जो कौन सा प्लांट पार्ट यूज होता है उसको लिखना है, ठीक है। फिर बायोकेमिकल कंपाउंड्स कौन कौन से इससे आइसोलेट किए गए हैं और इसका इंपॉर्टेंस लिखना है, ठीक है। Ashwagandha में आप देखोगे कि इसका कॉमन नेम Ashwagandha होता है और इसके बोटेनिकल नेम की बात करें तो withania somnifera इसका, सोमनीफेरा इसका बोटेनिकल नेम होता है। इसको अंडरलाइन करना है स्पीसीज एंड जेनेरा को, आपको जीनस स्पीसीज को। ओके, फैमिली अगर देखें तो सोलेनेसी फैमिली से बिलोंग करता है। प्लांट कौन सा, प्लांट का कौन सा पार्ट यूज होता है, तो आप देखो इसका जो Ashwagandha होता है उसकी रूट्स भी यूज होती है, उसके लीव्स भी यूज होती है। बहुत ज़्यादा इसके मेडिसिनल यूज होते हैं इस प्लांट के, ठीक है। अगर इसके बायोकेमिकल कंपाउंड्स की बात करें तो कौन-कौन से इसमें कंपाउंड्स होते हैं जो आइसोलेट किए जा सकते हैं, तो एल्केलॉइड्स जो फेरिन और सेमनीफेरिन, ठीक है, निकोटीन वगैरह, इससे कुछ एल्केलॉइड्स होते हैं जो इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंस की बात करें तो जो ये प्लांट होता है, ठीक है, ये प्लांट इसका जो पाउडर होता है, रूट का पाउडर, वो बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है और ये जो इंडियन मेडिसिनल है उसमें ट्रेडिशनल रूप से ये बहुत ज़्यादा उपयोग होता आ रहा है, ठीक है। कफ के उपचार में इसका यूज किया जाता है। स्किन डिजीज आप देखो, अल्सर हो गए, फोड़े हो गए, ठीक है, मवाद कम करने वाले जो हो गए, ठीक है, तो इनमें इसका यूज किया जाता है। कुछ जो फीमेल डिजीज होती हैं उनमें भी इसका यूज किया जाता है। रूमेटिक ज्वर में इंपॉर्टेंट है, रूमेटिक ज्वर के जो दर्द होगा उसमें और पैरालिसिस के उपचार में भी ये उपयोगी होता है। बहरेपन के इलाज में और जो धातु की मात्रा होती है मेल में उसको बढ़ाने के लिए भी ये यूज होता है, ठीक है। तो गाइज ये था अपना जो Ashwagandha प्लांट है, मेडिसिन प्लांट, उस पर था। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा आपका वो होगा सदाबहार प्लांट पे, ओके, जिसे आप कैरेंथस रोसियस बोलते हैं।